दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं कक्षा सातवीं के विषय अंग्रेजी हिंदी माध्यम 20 अप्रैल का अंग्रेजी का पेपर पार्ट टू। ठीक है, पार्ट वन पहले ही देख चुके हैं, इसमें हम सेकंड पार्ट में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर एक से लेकर बीस तक के सभी प्रश्नों का उत्तर। और ये पेपर आपके आने की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। यहाँ पर अंग्रेजी का पेपर है दो हज़ार इक्कीस बाईस का, आपका यहाँ पर पूरा हल देखने वाले हैं हम। तो यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है, इसका बहुत जल्द तीसरा पार्ट भी आने लगा है, आने वाला है, जिसमें पूरे चौबीस क्वेश्चनों के आंसर दिए जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर देख लेते हैं इंपॉर्टेंट क्या क्या क्वेश्चन इसमें आए हुए हैं। ठीक है, यहाँ पर नाम भर देना है आपको, यहाँ पर पिताजी का नाम, यहाँ पर साला का नाम और यहाँ पर कक्षा आपको लिख लेनी है। इसके बाद यहाँ पर आपको दिख ही रहा हो कितने कितने नंबर आने वाले हैं, यहाँ पर सब लिखा हुआ है। ठीक है, चालीस नंबर का है प्रोजेक्ट और साठ नंबर का है आपका ये पेपर होने वाला है जो। तो इसमें हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों का पहले ही आंसर देख चुके थे। ठीक है, जल्दी जल्दी से एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं इनका, क्या क्या है में रिवीजन में अच्छे देख लेते हैं। तो पहले का हमारा आंसर यहाँ पर क्या आया था, तो पहले का यहाँ पर क्वेश्चन दिया था athletes who take parts in Olympic, तो इसमें कहाँ से ले सकते हैं, ऑल कंट्रीज़। ठीक है, ऑल कंट्रीज से लिख सकते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी सही था। इसके बाद ओलंपिक गेम्स आर हेल्ड कितनी बार रख, कितनी साल में एक बार रखा जाता है, तो चार साल में, यानी इसका ऑप्शन नंबर सी सही था। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा दिया है तीसरा, प्राउड ऑफ क्यों है हमें प्राउड अपने भारत पे, क्योंकि यहाँ पर हम किससे खेलते हैं, हॉकी। ठीक है, हॉकी खेलते हैं यहाँ पर। इसके बाद Indian are among the best player of hockey because they are more skillful, इसका सही आंसर हो जाएगा option number A skillful, spelling सहित सही लिख लेना है। इसके बाद पांचवा question, India lost championship in the in hockey for the first time कब, तो उन्नीस सौ साठ में, यानी ऑप्शन नंबर बी पाँचवें का। छठवें का देख लीजिए, यहाँ पर जल्दी जल्दी से देखते चलते हैं। यहाँ पर छठवें का दिया है what is the advertisement about, तो इसका हो जाएगा हमारा सही आंसर यहाँ पर चिल्ड्रन के बारे में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया है देयर आर सम, तो यहाँ पर एक क्या है, इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा आर्टिकल्स। क्या हो जाएगा, आर्टिकल सही सातवें का, यानी ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद आठवां क्वेश्चन देखते हैं, हाउ कैन वन गेट, ठीक है, मैगजीन, तो यहाँ पर किस कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा बी सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं नौवां, तो नौवां क्या दिया गया है आपका, आर्टिकल्स रिटर्न बाय, तो इसका सही हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर किसके द्वारा पब्लिश किया गया था, माई पेज। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा नौवें वाले का। इसके बाद दसवां क्वेश्चन देख लेते हैं, दसवां क्या दिया गया है, तो सेंड का अपोजिट पूछा है हमसे, तो अपोजिट होता है रिसीव, सेंड यानी भेजना, रिसीव यानी प्राप्त करना, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इसके बाद हम क्वेश्चन देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, तो यहाँ से क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बारह और तेरह इनका हम हल देखने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह दिया है where are the clouds seen in the sky. दूसरा क्वेश्चन दिया है व्हाई वाज विनोद सरप्राइज। तीसरा क्वेश्चन दिया है how did the old man know that the camel was blind. इनके आंसर देख लीजिए। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह।
तो where are clouds seen in the sky, यानी आकाश में बादल कहाँ दिखाई देते हैं। इस तो यहाँ यहाँ पर देख लीजिए, clouds are seen in the troposphere in the sky, ठीक है, यानी क्षोभमंडल में बादल दिखाई देते हैं। इसके बाद क्वेश्चन हमारा बारहवां देख लीजिए, ये रहा बारहवां क्वेश्चन, why was Vinod surprised, यानी विनोद आश्चर्यचकित क्यों था। तो Vinod was surprised to see such poor a man in a AC coach, यानी विनोद एक गरीब आदमी को कोच के डिब्बे में देखकर बहुत ही आश्चर्यचकित हुआ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका हिंदी नहीं लिखना आपको तो केवल इंग्लिश लिखना है, तो इंग्लिश ही याद करें। इसके बाद तेरहवां क्वेश्चन देख लेते हैं, how did the old man know that the camel was blind, यानी बूढ़े आदमी ने कैसे पता लगाया कि ऊँट अंधा है, ठीक है। तो उसने क्या किया, बिकॉज, तो उसने नोटिस किया because camel had eaten the leaves of bush on only one side of the road, ठीक है। उसने कैसे पता चला है, क्योंकि जो ऊँट था वो रोड के एक ही साइड की झाड़ियों के पत्ते खा रहा था, तो इसलिए उसे पता चल गया कि ऊँट अंधा था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। तो चौदहवां क्वेश्चन क्या दिया गया है हमारा, where did the Olympic Games get their names from, ठीक है। इसके बाद दिया है when and where was Manu born, इसके बाद दिया है what goes from hand to hand. तो इसके देख लेते हैं आंसर आपका, इसका आंसर क्या दिया है चौदहवें क्वेश्चन का देख लेते हैं, where did the Olympic Games get their name from, ठीक है। तो कहाँ इन्हें नाम मिला था, ओलंपिक कहाँ से मिला, तो the Olympic Games festival was for the first time held in Greece at Olympic, ठीक है, Olympia, so he so this sports festival got its name from Olympia, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आंसर हो जाएगा। आप यदि इतना ही लिख देते हैं यहाँ से यहाँ तक तो भी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक लिख देना है आपको, वैसे पूरा ही याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। तीन नंबर में आना है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। तो पंद्रहवां क्वेश्चन दिया है when and where was Manu born, यानी मनु का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो यहाँ पर है Manu was born on nineteen November eight, यहाँ पर अठारह सौ पैंतीस इन काशी बनारस, यानी बनारस की काशी में उन्नीस नवंबर अठारह सौ पैंतीस को हुआ था। इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं सोलहवां। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह, what goes from hand to hand. तो यहाँ पर इसका आंसर है हमारा, यानी क्या हाथों हाथ जाता है, ठीक है। तो nuts and sweets, sweet meats pass from hand to hand, यानी यहाँ पर गरी और जो मिठाइयाँ होती हैं वो हाथों के द्वारा सर्व की जाती हैं, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं उन्नीस, यहाँ पर सत्रह, सत्रहवां क्वेश्चन क्या दिया गया है, why do they want to go Dholpur. और इसके बाद अगला क्वेश्चन है why did Vinod decided to travel by an AC coach. इनका आंसर देख लीजिए।
तो यहाँ पर दिया गया हमारा क्वेश्चन देख लीजिए, आंसर नोट डाउन कर लीजिए। Why do they want to go Dholpur, वो धौलपुर क्यों गए थे, क्यों जाना चाहता था? क्योंकि there there is a fair in Dholpur and they want to see it. मतलब कि धौलपुर में एक मेला लगा हुआ है जिसको वह देखना चाहता था, इसलिए वह धौलपुर जाना चाहता था। इसके बाद दिया गया हमारा क्वेश्चन नंबर अठारह, Why did Vinod decide to travel by AC coach, यानी वह एसी कोच में ट्रेवल क्यों करने की निश्चित किया उसने। बिकॉज द ट्रेन, तो बिकॉज की because the train was over crowded, यानी जो ट्रेन है ना वो लबालब भरी हुई थी, मतलब पूरी कस के भरी हुई थी, ओवर क्राउडेड थी, उसमें जितनी सीटें थी उससे अधिक व्यक्ति भरे हुए थे, इसलिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है What caused Bobby to slow down in the middle of race, तो इसका क्वेश्चन का आंसर। और बीसवा Why did the children decide to stay together, तो इसका आंसर देख लेते हैं उन्नीसवें का। तो ये दिया गया हमारा उन्नीसवां, What what caused Bobby to slow down in the middle of race, यानी बॉबी ने बीच रेस में अपनी जो बोट थी उसकी रेस कम क्यों कर दी, ठीक है। तो इसका था a duck and duck her ducklings swam across the waterway, it was the path of Bobby's boat, the boat was going to run into them, ठीक है। मतलब यहाँ पर कि, कि वो बोट चला रहा था, उसके पथ में एक बतख और उसका बच्चा आ गया था जो तैरते हुए उसके रास्ते से जा रहा था, इसलिए उसने अपनी बोट की, की जो स्पीड थी वो कम कर ली थी। तो यहाँ तक हम देख चुके हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस तक का पूरा आंसर। तो आप यहाँ तक तैयार कर लीजिए। अगले वाले क्वेश्चनों के आंसर मैं अगले वाले नेक्स्ट वीडियो में लाने वाला हूँ, वो आपको लगभग आठ बजे तक मिल जाएगा। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।